Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं molecular basis of inheritance का नेक्स्ट सेशन, जिसमें हम बात करेंगे transcription के बारे में। ठीक है, तो I hope आज का सेशन देखने से पहले आप प्रीवियस सेशंस इस चैप्टर के देख चुके हैं। I hope आप लोगों का रिवीजन स्टार्ट हो गया है और मेरी वीडियोस से आपको रिवीजन करने में हेल्प मिल रही है। रिवीजन के लिए मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि जब आप मेरी वीडियोस देखते हैं तो उसको 1.5 की स्पीड में बढ़ाकर देखो, ताकि आपका टॉपिक भी कवर हो जाए और आपको वापस टेक्स्ट बुक रीड ना करना पड़े। और, और एक इंस्ट्रक्शन मैं देना चाहूँगी कि जब आप रिवीजन करने बैठ रहे हैं तो अब टेक्स्ट बुक को वर्ड टू वर्ड रीड मत करो, वीडियो को सुनो और टेक्स्ट बुक के पीछे की जो एक्सरसाइज है उस एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को पढ़ो। टेक्स्ट बुक को अब वर्ड टू वर्ड लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, रीड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है और हमारे पास कंटेंट ज़्यादा है। तो आपको यही सजेशन दूंगी मैं कि मेरी वीडियोस को या किसी के भी वीडियो को आप डबल स्पीड में भगा भगा कर सुनो, क्योंकि ये ऑलरेडी आप पहले एक बार सुन चुके हो। जो चीज़ पहले से सुन चुके हो वो वापस सुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा या उसको वापस समझने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो वीडियोस को फास्ट स्पीड में भगा भगा कर सुनो और उसको जितना हो सके उतना टेक्स्ट बुक के पीछे के क्वेश्चंस को देखकर रिवाइज करके अपना टॉपिक कवर करके लो। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे फर्स्ट टॉपिक की तरफ। तो आज हम बात करेंगे transcription यूनिट एंड Gene के बारे में कि transcription यूनिट क्या होता है और Gene क्या होता है। अब देखो यहाँ पर हमको क्या बताया गया है थ्योरी में, the dna sequence coding for mRNA, tRNA और rRNA is defined as a gene. यानी कि आपके पास ऐसे लंबा सा क्रोमेटिन नेटवर्क होता है। ये क्रोमेटिन नेटवर्क क्या करता है, मतलब this is the dna structure, okay. तो ये क्रोमेटिन नेटवर्क के पास ही सारी इंफॉर्मेशन है कि एमआरएनए कहाँ से बनेगा, आरआरएनए कैसे बनेगा, टीआरएनए कैसे बनेगा, बॉडी में जितने भी टाइप के नॉन जेनेटिक, देखो ये टीआरएनए, एमआरएनए और आरआरएनए, इनको हम क्या बोलते हैं, नॉन जेनेटिक आरएनए बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इनको, नॉन जेनेटिक आरएनए। ठीक है, तो हमारी बॉडी में जितने भी नॉन जेनेटिक, मतलब एनिमल्स की बॉडी में जितने भी नॉन जेनेटिक आरएनए होते हैं, वो नॉन जेनेटिक आरएनए सिंथेसिस किसके ऊपर डिपेंड करता है, dna के ऊपर डिपेंड करता है। तो dna के जिस पार्ट में ये आरएनए के इंफॉर्मेशन छुपी हुई है उस पार्ट को हम बोलते हैं Gene. उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, Gene. तो जीन्स दो तरीके की होती हैं, या आप ऐसा बोल सकते हो कि आपका dna का जो सेगमेंट है जहां से आपका प्रोटीन बनता है या जहां से आपका कोई भी पर्टिकुलर बायोमोलिक्यूल बनता है, उस सेगमेंट को हम बोलते हैं Gene. ओके, तो ऐसे आपका dna दो तरीके का देखा जाता है, एक पॉलीसिस्ट्रॉनिक Gene या पॉलीसिस्ट्रॉनिक dna और एक मोनोसिस्ट्रॉनिक। देखो आपके सामने एक पिक्चर डिस्प्ले हो रही है, इस पिक्चर में हमको क्या बताया गया है, इस पिक्चर में हमको ये बताया गया है कि मोनोसिस्ट्रॉनिक और पॉलीसिस्ट्रॉनिक dna में क्या डिफरेंस है। चलिए थियोरी पढ़ते हैं और आपको मैं डायग्राम भी एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पर हमको थियोरी में क्या बताया गया है, cistron is a segment of dna. Cistron is a segment of dna coding for a polypeptide. देखो कंफ्यूज मत होना, प्रोटीन का इंफॉर्मेशन dna से आता है। देखो मैं आपको फिर से एक बार बताती हूँ, ये हमारा डबल स्ट्रैंडेड dna है, एक मिनट ये खराब बन गया, हाँ ये हमारा डबल स्ट्रैंडेड dna है। डबल स्ट्रैंडेड dna से क्या बनता है, एमआरएनए। क्या बनता है डबल स्ट्रैंडेड dna से, एमआरएनए। और इस एमआरएनए के ऊपर अमीनो एसिड के सीक्वेंसेस हैं। क्या है, मतलब अमीनो एसिड के कोड्स हैं। इस एमआरएनए के ऊपर क्या है, अमीनो एसिड के कोड्स हैं। तो इस एमआरएनए को कौन पढ़ता है, आरआरएनए रीड करता है। कौन रीड करता है इसको, आरआरएनए रीड करता है। फिर आरआरएनए टीआरएनए को मैसेज देता है और टीआरएनए सारे अमीनो एसिड्स लाकर एमआरएनए को दे देता है। तो इससे प्रोटीन बन जाता है। तो आपका ये जो एमआरएनए है, अगर आपका ये dna है, समझो इस dna में, देखो मैं इंक का कलर चेंज करके आपको बता रही हूँ, अगर इस dna में यहाँ पर एक रीजन प्रेजेंट है, यहाँ पर एक एमआरएनए का रीजन प्रेजेंट है, यहाँ पर एक एमआरएनए का रीजन प्रेजेंट है, तो टोटल तीन अलग अलग टाइप की प्रोटीन्स हमको देखने को मिलेंगे। कितनी टाइप की प्रोटीन्स हमको देखने को मिलेंगी? टोटल तीन अलग अलग टाइप की प्रोटीन्स हमको देखने को मिलेंगी, जो कि आपको इस डायग्राम में बताया गया है। देखो ये आपका एक ही dna है, क्या है ये, ये आपका एक ही dna स्ट्रक्चर है और इस एक ही सिंगल dna स्ट्रक्चर में, सिंगल स्टैंडर्ड नहीं डबल स्टैंडर्ड, इस एक ही dna स्ट्रक्चर में आपके पास अलग अलग स्ट्रक्चरल जीन्स हैं। ये फर्स्ट जीन ग्रुप, ये सेकंड जीन का ग्रुप, ये थर्ड जीन का ग्रुप, मतलब एक ही dna में अलग अलग ग्रुप्स हैं और इन अलग अलग ग्रुप से आपको अलग अलग टाइप की प्रोटीन्स मिलेंगी। यहाँ से आपको मिलेगा फर्स्ट पॉलीपेप्टाइड, यहाँ से आपको मिलेगा सेकंड पॉलीपेप्टाइड और यहाँ से आपको मिलेगा थर्ड। तो ऐसे ही आपके dna में अगर एक से ज्यादा स्ट्रक्चरल जीन्स प्रेजेंट हैं, क्या बोला मैंने, अगर आपके dna में एक से ज्यादा स्ट्रक्चरल जीन्स प्रेजेंट हैं तो उन स्ट्रक्चरल जीन, जितने स्ट्रक्चरल जीन उतनी प्रोटीन्स, तो एक से ज्यादा स्ट्रक्चरल जीन अगर प्रेजेंट है तो एक से ज्यादा प्रोटीन्स बनेंगी। तो ऐसे dna को हम बोलते हैं पॉलीसिस्ट्रॉनिक dna. ऐसे dna को हम क्या बोलते हैं, पॉलीसिस्ट्रॉनिक dna. और जिस dna में एक ही स्ट्रक्चरल जीन होता है उस dna को हम बोलते हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक dna. तो देखो आपको थियोरी में आगे क्या बताया गया है, cistron is a segment of dna coding for a polypeptide. मतलब इसको आप क्या बोलते हो, इसको आप बोलते हो सिस्ट्रॉन। ये रीजन को हम क्या बोलेंगे, इसको सिस्ट्रॉन रीजन बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको हम, सिस्ट्रॉन रीजन बोलेंगे। तो सिस्ट्रॉन रीजन में आपके प्रोटीन की इंफॉर्मेशन छुपी हुई होती है। ओके, अ सिंगल, मतलब ये सिस्ट्रॉन रीजन जो होता है यही एक्चुअली एमआरएनए होता है। देखो ये आपका डबल स्ट्रैंडेड dna, देखो ये पूरा रब कर देते हैं। हम्म, सी, ये आपका डबल स्ट्रैंडेड dna है। इस डबल स्ट्रैंडेड dna का समझो यहाँ पर आपका प्रोटीन का इंफॉर्मेशन है, तो इसमें से आप एमआरएनए बनाओगे। तो ये एमआरएनए को ही हम सिस्ट्रॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? सिस्ट्रॉन बोलते हैं। तो एमआरएनए को ही हम सिस्ट्रॉन बोलते हैं क्योंकि इसी सिस्ट्रॉन की मदद से हमको हमारा प्रोटीन मिलने वाला है। क्या मिलने वाला है हमको? हमारा प्रोटीन मिलने वाला है। तो ऐसे अगर बहुत सारे सिस्ट्रॉन प्रेजेंट रहेंगे, जैसे ये सिस्ट्रॉन नंबर वन, ये सिस्ट्रॉन नंबर टू, ये सिस्ट्रॉन नंबर थ्री, तो ऐसे बहुत सारे सिस्ट्रॉन्स अगर प्रेजेंट रहेंगे तो हमको बहुत सारी प्रोटीन्स एक बार में मिलेंगी, और अगर एक ही सिस्ट्रॉन प्रेजेंट रहेगा तो एक बार में एक ही प्रोटीन मिलेगी। ठीक है, अब आगे देखो क्या बताया गया है। A single, a single structural gene in transcription unit is said to be monocistronic, whereas a long segment of DNA having set of various structural genes in one transcription unit is referred to as polycistronic. तो क्या बोला गया हमको इधर पे कि जब आपके dna स्ट्रैंड में एक सिंगल स्ट्रक्चरल जीन होगा, जब आपके dna स्ट्रैंड में एक सिंगल स्ट्रक्चरल जीन होगा तो वैसे dna को आप बोलोगे मोनोसिस्ट्रॉनिक dna. और जब एक ही dna स्ट्रैंड में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग ग्रुप ऑफ स्ट्रक्चरल जीन्स देखने को मिलेंगे तो ऐसे dna को आप बोलोगे पॉलीसिस्ट्रॉनिक dna. ठीक है, poly means many cistron, mono means one cistron, और सिस्ट्रॉन मतलब स्ट्रक्चरल जीन। स्ट्रक्चरल जीन से एमआरएनए बनता है, एमआरएनए के पास प्रोटीन की इंफॉर्मेशन होती है और उस एमआरएनए से आपको प्रोटीन मिलती है। ठीक है, प्रोटीन यानी पॉलीपेप्टाइड चेन। अब आगे देखो क्या बताया गया है, स्ट्रक्चरल, इधर स्पेलिंग रॉन्ग है, इधर यू आएगा। Okay, structural genes in eukaryotes have interrupted non coding sequences called introns. ये पहले पढ़ लो, मैं आपको बताती हूँ इसका मीनिंग क्या है। तो structural gene in eukaryotes, eukaryotic organisms की अगर हम बात करें, ध्यान से सुनो, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स की अगर हम बात करें तो हमें क्या देखने को मिलता है कि हमारे जो स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं उनके बीच-बीच में नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है उनके बीच-बीच में? नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस प्रेजेंट है। मतलब ये खाली फोकट का डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे, ये बेसिकली कुछ काम नहीं करेंगे, लेकिन ये एमआरएनए को डिस्टर्ब करेंगे, मतलब एमआरएनए के सीक्वेंसेस को बीच-बीच से ब्रेक करेंगे। तो ये नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस प्रोटीन बनाने में बहुत ज्यादा रुकावट लाते हैं, अड़चन लाते हैं। तो इन नॉन कोडिंग सीक्वेंस को हमको निकाल के बाहर फेंकना होता है। ठीक है, और उन नॉन कोडिंग सीक्वेंस को हम बोलते हैं इंट्रॉन्स। मतलब देखो बेसिकली आपको क्या बताने की कोशिश की जा रही है, ये देखो ऐसा आपका समझो, ऐसा आपका डबल स्ट्रैंडेड dna था, इस डबल स्ट्रैंडेड dna में से आपने सिंगल स्ट्रैंडेड एमआरएनए बनाया। ठीक है, क्या बनाया आपने? सिंगल स्ट्रैंडेड एमआरएनए बनाया। लेकिन इस एमआरएनए के बीच बीच में हमको क्या देखने को मिल रहा है कि इस एमआरएनए के बीच बीच में देखो, दूसरा कलर ले रही हूं मैं, एक मिनट।
हाँ, क्या देखने को मिल रहा है हमको कि इधर पे, इधर पे, यहाँ पर ऐसे अलग अलग रीजन में नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस प्रेजेंट है। मतलब इतने पार्ट में से कोई अमीनो एसिड नहीं बनेगी, इतने पार्ट में से क्या होगा, किसी भी अमीनो एसिड का कोड नहीं है इधर पे, यहाँ पर भी किसी अमीनो एसिड का कोड नहीं है। मुझे कंटिन्यूअस एमआरएनए चाहिए, मुझे ये जो अनवांटेड इंट्रॉन्स है, इन अनवांटेड इंट्रॉन्स को निकाल कर बाहर फेंकना है। क्या करना है मुझे, इन अनवांटेड इंट्रॉन्स को कट करके बाहर फेंकना है। तो इन अनवांटेड इंट्रॉन्स को कट करने के लिए एक पूरा का पूरा प्रोसेसिंग किया जाता है, जिसकी मदद से इन इंट्रॉन्स को निकाल कर हम बाहर फेंक देते हैं और हमको एंड में क्या देखने को मिलता है, प्योर एमआरएनए। एंड में हमको क्या देखने को मिलता है, हमारा प्योर एमआरएनए, जो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, इंट्रॉन फ्री। ओके, तो देखो इधर पे एक बार देख लेते हैं क्या बताया गया है। स्ट्रक्चरल जीन्स, इधर यू आएगा, structural genes in eukaryotes have interrupted non coding sequences. ये जो इंटरप्शन है, मतलब ये जो डिस्टर्बेंस बीच बीच में प्रेजेंट है, ये सीक्वेंसेस, इनको हम बोलते हैं इंट्रॉन्स। क्या बोलते हैं इनको हम, इंट्रॉन्स। द कोडिंग सीक्वेंसेस और expressing sequences are defined as exons. क्या बोला गया इधर पे कि जो पार्ट कोड करेगा, देखो ये रेड वाला पार्ट, इधर ध्यान से देखो डायग्राम में, ये रेड वाला पार्ट और ये रेड वाला पार्ट, जहां से आपका एक्चुअल अमीनो एसिड का कोड वर्ड बन रहा है, उस पार्ट को हम बोलते हैं कोडिंग सीक्वेंस। क्या बोलते हैं उसको हम, कोडिंग सीक्वेंस, या उसका दूसरा नाम क्या है, एक्सॉन्स। क्या नाम है उसका, एक्सॉन। एक्सॉन लिखते वक्त प्लीज ऐसा स्पेलिंग मत लिखना, ये न्यूरॉन वाला एक्सॉन है, ये मत लिखना, ये गलत हो जाएगा। हम एमआरएनए के एक्सॉन्स की बात कर रहे हैं, एमआरएनए का एक्सॉन यानी कि actual coding sequence of mRNA, ठीक है। Only exons appear in processed mRNA in eukaryotes. Processed mRNA मतलब क्या होता है, आपके पास जो dna था, इस dna में से आपने एमआरएनए बनाया, लेकिन ये एमआरएनए मिलावटी था। ये एमआरएनए कैसा था, मिलावटी था, मतलब इसमें अनवांटेड इंट्रॉन्स प्रेजेंट थे। तो आप ये अनवांटेड इंट्रॉन्स कट कर करके बीच में से यहाँ से इंट्रॉन्स कट किया, यहाँ से इंट्रॉन्स कट किया, यहाँ से इंट्रॉन्स कट किया, जहां जहां पर अनवांटेड इंट्रॉन्स थे वहां से हमने उस अनवांटेड इंट्रॉन को कट करके निकाल दिया और बचे हुए एमआरएनए को एक साथ जोड़ दिया। तो अनवांटेड इंट्रॉन्स निकालने के प्रोसेस को हम बोलते हैं प्रोसेसिंग ऑफ एमआरएनए। क्या बोलते हैं उस प्रोसेस को हम, प्रोसेसिंग ऑफ एमआरएनए। तो इस फर्स्ट स्लाइड में आपको दो टर्म्स याद रखने हैं, मोनोसिस्ट्रॉनिक dna यानी क्या और पॉलीसिस्ट्रॉनिक dna यानी कि क्या। मोनोसिस्ट्रॉनिक dna मतलब पूरे dna में सिर्फ एक ही स्ट्रक्चरल Gene है, मतलब एक ही प्रोटीन मिलेगा। और पॉलीसिस्ट्रॉनिक मतलब क्या होता है, इतना लंबा dna है, उसमें मल्टीपल सिस्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, जैसे कि इस डायग्राम में बताया गया है। तो इस डायग्राम में हमको क्या देखने को मिल रहा है, इस डायग्राम में हमको ये देखने को मिल रहा है, एक मिनट, इस डायग्राम में हमको ये देखने को मिल रहा है कि जितने ज्यादा सिस्ट्रॉन्स होंगे उतनी ज्यादा प्रोटीन्स हमको देखने को मिलेगी, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो नेक्स्ट स्लाइड में हमको थियोरी क्या दी गई है, इन यूकैरियोट्स, देखो इधर पे हम अब प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं। तो in eukaryotes forms of RNA transcribed from DNA are called primary transcript.
आपका dna जो है, ये आपका dna है, आपका dna एमआरएनए भी बनाता है, आपका ही dna आरआरएनए के लिए भी कोडिंग करता है और आपका ही dna टीआरएनए भी बनाता है। तो हमारा dna ये तीनों टाइप के नॉन जेनेटिक एनआरएनए बनाता है, सॉरी नॉन जेनेटिक आरएनए बनाता है। हमारा dna क्या करता है, तीन टाइप के नॉन जेनेटिक आरएनए बनाता है। ये नॉन जेनेटिक आरएनए जो बनते हैं इनको हम बोलते हैं प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट। क्या बोलते हैं इनको हम? प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट। तो इन यूकैरियोट्स, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में आपको जो भी आरएनए दिखाई दे रहा है, forms of RNA, forms of RNA यानी एमआरएनए, टीआरएनए या आरआरएनए, तो different forms of RNA transcribed, transcribed मतलब प्रोड्यूस्ड। तो in eukaryotes different forms of RNA transcribed from DNA are called primary transcripts. तो इनको हम क्या बोलेंगे, चाहे एमआरएनए हो, चाहे आरआरएनए हो, चाहे टीआरएनए हो, इन आरएनए को हम क्या बोलेंगे, primary transcript. Okay, such transcripts undergo changes called processing और मैचुरेशन बिफोर बिकमिंग फंक्शनल। तो क्या बोला गया है हमको इधर पे कि ये जो ट्रांसक्रिप्ट्स होते हैं, ये ट्रांसक्रिप्ट्स चेंजेस दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं ये transcripts? They undergo changes called processing. मतलब क्या होगा, देखो अगर मैं एग्जांपल लूं एमआरएनए का, अगर मैं किसका एग्जांपल लूं, एमआरएनए का, हमने बहुत अच्छे से transcription प्रोसेस पढ़ा है। आपने अगर transcription वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप प्लीज हमारी चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट में सर्च कीजिए molecular basis of inheritance, आपको इस चैप्टर की सारी वीडियोस मिल जाएंगी। उसमें से आप transcription वाला वीडियो अच्छे से देखो, दो बार देखो, आपको पक्का समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो इस डायग्राम में क्या बताया गया है, ये आपका dna है, डबल स्ट्रैंडेड dna. इस डबल स्ट्रैंडेड dna से क्या बन रहा है, एमआरएनए बन रहा है। डबल स्ट्रैंडेड dna से क्या बन रहा है, एमआरएनए बन रहा है। लेकिन ये एमआरएनए इम्प्योर आरएनए है। ये एमआरएनए कैसा है, ये एमआरएनए इम्प्योर एमआरएनए है। इसको हम बोलते हैं एचएनआरएनए। इस एमआरएनए को हम क्या बोलते हैं, एचएनआरएनए, यानी कि heterogeneous nuclear RNA. This is impure RNA. क्यों इम्प्योर है ये? क्योंकि इसके बीच बीच में क्या प्रेजेंट है, अनवांटेड इंट्रॉन्स प्रेजेंट है। ये देखो इधर पे, इनके बीच बीच में, इस पूरे एमआरएनए के बीच बीच में क्या प्रेजेंट है, अनवांटेड इंट्रॉन्स प्रेजेंट है। इन इंट्रॉन्स को कट करके देखो, इन इंट्रॉन्स को ऐसे बाहर की तरफ खींच कर कट करके इनको निकाल दिया जाता है। तो सारे इंट्रॉन्स निकल जाएंगे और लास्ट में सिर्फ क्या बचेगा, लास्ट में बचेगा आपका प्योर एमआरएनए। लास्ट में आपका क्या बचेगा, प्योर एमआरएनए। तो जब आप प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बनाते हो, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट यानी कि जो हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट होता है, वो चाहे प्योर हो चाहे इम्प्योर हो, तो हमारा जो फर्स्ट प्रोडक्ट होता है उसको हम बोलते हैं प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट। अगर प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट इम्प्योर है या वो मिलावटी है या उसमें डिस्टर्बेंसेस प्रेजेंट है, तो उन मिलावट को, उन डिस्टर्बेंसेस को निकाल के बाहर फेंकना, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं प्रोसेसिंग ऑफ एमआरएनए। क्या बोलते हैं इसको हम, प्रोसेसिंग ऑफ एमआरएनए। तो देखो इधर पे क्या बताया गया है, जो ट्रांसक्रिप्ट dna से बन रहे हैं, एमआरएनए, आरआरएनए, टीआरएनए, कोई भी ट्रांसक्रिप्ट, जो ट्रांसक्रिप्ट dna से बनते हैं उनको बहुत सारे चेंजेस दिखाने पड़ते हैं and that changes are called processing और मैचुरेशन बिफोर बिकमिंग फंक्शनल। मतलब ये एमआरएनए फंक्शन कर सके इसीलिए उसका प्रोसेसिंग करना इंपॉर्टेंट है। प्रोसेसिंग में क्या होता है, उसके बीच के डिस्टर्बेंसेस मॉलिक्यूल्स को हम निकाल देते हैं, ठीक है। Primary transcript is non functional. Primary transcript functional नहीं होता है, मतलब ये जो पहला एमआरएनए बना है दिस इज नॉन फंक्शनल, क्योंकि इसके बीच बीच में क्या प्रेजेंट है, इंट्रॉन्स प्रेजेंट है। तो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट जो होते हैं वो नॉन फंक्शनल होते हैं, उनका पहले प्रोसेसिंग किया जाता है, फिर उनको मैच्योर किया जाता है और फिर वो फंक्शन करते हैं, ठीक है। तो primary transcripts are non functional and it contains both exons and introns. तो देखो ये पूरा स्लाइड मैं क्लीन कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आए। हाँ, तो देखो इधर हमको क्या दिखाई दे रहा है कि आपका जो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट होता है उसमें दोनों चीजें प्रेजेंट होती हैं, it contains both exons and introns. इधर देखो ये आपका प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट है, ये आपके इंट्रॉन्स हैं, ये आपके क्या हैं, ये आपके इंट्रॉन्स हैं। और ये रीजन क्या है, ये रीजन आपका एक्सॉन वाला रीजन है, ये देखो ये और ये एक्सॉन वाला रीजन है। तो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट यानी ये वाला पार्ट, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट कैसा होता है आपका, इम्प्योर होता है। प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट कैसा होता है, इम्प्योर होता है, क्योंकि उसमें इंट्रॉन्स प्रेजेंट है और हमको सिर्फ एक्सॉन्स चाहिए। तो primary transcript is non functional because it contains both exons and introns. Problem क्या है पता है इंट्रॉन्स के साथ, इंट्रॉन किसी भी अमीनो एसिड के लिए कोड नहीं करता है, उसके पास कोई कोड वर्ड नहीं है, वो नल है। इंट्रॉन्स जो है या तो उनके पास यूजलेस कोड कोडॉन्स है या तो उनके पास कोई कोडॉन ही नहीं है, मतलब वो नल है, वो जीरो है। ओके, तो ड्यूरिंग प्रोसेसिंग, तो जब आप प्रोसेसिंग का टेक्निक करते हो, only introns are removed by the process called splicing. तो जब आप ये वाला प्रोसेस करते हो, देखो स्प्लाइसिंग प्रोसेस मतलब ये वाला थर्ड प्रोसेस, इसको आप लिख सकते हो ऐसे स्प्लाइसिंग, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, स्प्लाइसिंग। देखो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कैपिंग, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्प्लाइसिंग और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं टेलिंग। कैपिंग, स्प्लाइसिंग और टेलिंग मतलब क्या होता है? कैपिंग मतलब क्या होता है, जब आप अपने प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट में एक पर्टिकुलर कैप लगा देते हो। कैप मतलब एक एक्स्ट्रा अमीनो एसिड चिपका के रख देना ताकि यहाँ से ये एमआरएनए टूटे ना, स्टार्टिंग पॉइंट से एमआरएनए ना टूटे, इसीलिए उसके आगे हम एक ढक्कन लगा देते हैं। फिर बीच के एमआरएनए में से अनवांटेड पार्ट कट कर देते हैं और फिर लास्ट में एक वापस ढक्कन लगा देते हैं, उसको बोलते हैं टेलिंग। आप जब आगे के पार्ट में एक अमीनो एसिड अटैच करते हो तो उसको बोलते हैं कैपिंग। जैसे सर के ऊपर आपने कैप पहनी और पैर प्रोटेक्ट करने के लिए आपने शूज पहने, तो ठीक उसी तरीके से एमआरएनए को प्रोसेस करने के लिए उसके हेड रीजन पे, उसके एंटीरियर रीजन पे एक कैप लगाया जाता है और पोस्टीरियर रीजन पे एक कैप लगाया जाता है। लेकिन पोस्टीरियर यानी पीछे की पार्ट पे जो कैप लगाया जाता है उसको बोलते हैं टेलिंग प्रोसेस, यानी कि एक एक्स्ट्रा अमीनो एसिड ऐड कर देना ताकि आगे से और पीछे से अगर थोड़ा सा dna डैमेज भी हो जाता है तो हमने पहले से उधर पे बैकअप लेके रखा है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या बताया गया है, इसमें आपको पूरा प्रोसेसिंग बताया गया है। सी Exons are joined in a definite sequence by dna ligase enzyme. मतलब क्या बोला गया है कि आपके पास ऐसा एमआरएनए था और इस एमआरएनए बीच बीच में आपके क्या प्रेजेंट थे, इस एमआरएनए में बीच बीच में इंट्रॉन्स प्रेजेंट थे। बीच बीच में क्या प्रेजेंट थे, यहाँ पर इंट्रॉन प्रेजेंट था, यहाँ पर इंट्रॉन प्रेजेंट था, यहाँ पर इंट्रॉन्स प्रेजेंट थे। ये आपके इंट्रॉन्स थे। क्या थे ये आपके इंट्रॉन्स, और ये आपके एक्सॉन्स थे। ये क्या थे आपके एक्सॉन थे। तो हमको इन इंट्रॉन्स को कट करके निकालना था। हमको क्या करना था, इन इंट्रॉन्स को कट करके निकालना था। जब आप इन इंट्रॉन्स को कट करके निकाल देते हो तो आपको सिर्फ पीछे की तरफ क्या देखने को मिलता है, सारे इंट्रॉन्स कट करके निकल जाते हैं। और जो एमआरएनए है, देखो जब आप इन इंट्रॉन्स को कट करते हो ना तो आपका एमआरएनए ऐसा हो जाता है, जहां जहां से आपने इंट्रॉन निकाला वो पार्ट खाली हो जाता है। तो इस पार्ट में dna लाइगेज एंजाइम आ जाता है। कौन सा एंजाइम आ जाता है, dna लाइगेज एंजाइम। और ये dna लाइगेज एंजाइम क्या करता है, न्यूक्लियोप्लाज्म में से न्यूक्लियोटाइड ढूंढ ढूंढ के वो इस इनकम्प्लीट पार्ट को भी कंप्लीट कर देता है। ऐसे इनकम्प्लीट पार्ट को भी क्या कर देता है, कंप्लीट कर देता है, जिसकी मदद से ये पूरे चिपक जाते हैं एक साथ। तो बीच बीच का गैप जो है, समझो ऐसा एमआरएनए था, पहले वो ऐसा था, लेकिन आपने इंट्रॉन निकाल दिए तो अब वो ऐसा हो गया। तो ये जो गैप रह गई है, इस गैप को फुलफिल करने का काम dna लाइगेज एंजाइम करता है। वो इस गैप में एक्स्ट्रा न्यूक्लियोटाइड्स लाके डाल देता है ताकि ये गैप चिपक जाए और आपको आपका कंप्लीट एमआरएनए मिल जाए। ओके, तो देखो प्रोसेसिंग में आप क्या करते हो, वन सेकेंड, हाँ, तो exons are joined in a definite sequence by dna ligase enzyme. Heterogeneous nuclear RNA यानी कि एचएनआरएनए, हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए मतलब किसकी बात हो रही है, एचएनआरएनए की बात हो रही है। एचएनआरएनए यानी कि प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट। एचएनआरएनए का दूसरा नाम क्या है, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट, यानी कि जो आपका मिलाई, मिलावटी वाला एमआरएनए था, ठीक है, जिसमें इंट्रॉन्स थे, डिस्टर्बेंस थी। तो heterogeneous nuclear RNA undergoes the process of capping and tailing. ये हेट्रोजीनस आरएनए को हम क्या करते हैं, इधर पे एक कैप लगाते हैं और इधर पे एक टेल लगाते हैं। इधर पे कैप में हम क्या लगाते हैं, ग्वानाइन अमीनो एसिड लगाते हैं। कैप में हम क्या लगाते हैं, ग्वानाइन अमीनो एसिड लगाते हैं, मिथाइलेटेड ग्वानाइन ट्राइफॉस्फेट। और टेलिंग हम किसका करते हैं, एडिनाइन की टेलिंग करते हैं। किसकी टेलिंग करते हैं, एडिनाइन। बहुत सारे एडिनाइन मॉलिक्यूल्स लगा देते हैं ताकि अगर एमआरएनए डैमेज भी हो जाए थोड़ा बहुत तो एडिनाइन मॉलिक्यूल उसको सपोर्ट कर दे। ओके, तो इन कैपिंग, कैपिंग करते वक्त आप क्या लगाते हो, मिथाइलेटेड ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। ग्वानाइन नहीं है, सॉरी मैंने ग्वानाइन लिखा है, ग्वानाइन नहीं लगाते हैं, ग्वानोसिन लगाते हैं। कौन सा अमीनो एसिड लगाते हैं, ग्वानोसिन। प्लीज इसको नोट कर लो, कौन सा अमीनो एसिड लगाते हैं, मिथाइलेटेड ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। ओके, देखो पीछे की स्लाइड में दिया गया था, ये देखो यहाँ पर, ये एम मतलब मिथाइलेटेड, ओके, एम मतलब क्या है आपका? मीथाइलेटेड, और जी मतलब ग्वानोसिन, और ये थ्री पी मतलब ट्राइफॉस्फेट। तो आपने क्या किया, आपका जो एमआरएनए था, इस एमआरएनए के बीच बीच में इंट्रॉन्स प्रेजेंट थे। क्या प्रेजेंट थे इधर पे? इंट्रॉन्स प्रेजेंट थे। तो इन इंट्रॉन्स को निकालने से पहले आप यहाँ पर एक स्पेशल कैप लगाते हो, और इस कैप में क्या प्रेजेंट होता है? मीथाइलेटेड ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या प्रेजेंट होते हैं? कौन सा पर्टिकुलर मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है? मीथाइलेटेड ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। और एंडिंग में आप क्या लगाते हो? बहुत सारे एडिनोसिन का टेल लगा देते हो। क्या लगा देते हो? बहुत सारे एडिनोसिन का टेल लगा देते हो। See, in capping methylated guanosine triphosphate is added to five dash end of H N R N A. देखो इधर पे फाइव डैश एंड पे ये आपका जो एम आर एन ए है, एम आर एन ए के फाइव डैश एंड पे हमने मिथाइलेटेड ग्वानोसिन लगा दिया। एंड इन टेलिंग, टेल में आप क्या लगाओगे? थ्री डैश एंड पे पॉली एडिनाइलेशन। पॉली एडिनाइलेशन मतलब बहुत सारे एडिनाइन मॉलिक्यूल्स। एडिनाइलेशन मतलब क्या होता है? बहुत सारे adenine molecules they take place at three dash end. तो मतलब थ्री डैश एंड पे आपने टेलिंग की और फाइव डैश एंड पे आपने कैपिंग की। ये कैपिंग और टेलिंग हम क्यों कर रहे हैं? ताकि अगर एमआरएनए आगे से और पीछे से थोड़ा बहुत ब्रेक हो जाए तो उसको हेल्प करने के लिए पहले से कुछ मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होने चाहिए। ओके, फिर नेक्स्ट देखो क्या बताया गया है। इन टेलिंग, सॉरी ये हो गया, it is fully processed H N R N A. अब आपका जो ये एमआरएनए मिलता है, मतलब देखो जो स्टार्टिंग एमआरएनए था उसमें बहुत सारे इंट्रॉन्स प्रेजेंट थे। इन इंट्रॉन्स को आपके आपने कट किया, इन इंट्रॉन्स की आपने क्या की, कट किया। तो इन इंट्रॉन्स को जब आपने कट किया तो आपको क्या देखने को मिले? एक्सॉन्स देखने को मिले। क्या देखने को मिले आपको? एक्सॉन्स देखने को मिले। और ये सारे के सारे एक्सॉन्स एक साथ चिपक कर क्या बनाते हैं? एक प्योर एमआरएनए बनाते हैं। ये चिपक कर एक साथ क्या बनाते हैं? Pure mRNA. इनको एक साथ स्टिक करने में कौन हेल्प करता है? dna लाइगेज एंजाइम। ठीक है, so now this is fully processed H N R N A and it is now called as mRNA. तो एक चीज याद रखो, जब आपको dna से प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट मिलता है, dna से प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट मिलता है, तो आप इसको एमआरएनए नहीं बोल सकते। इसको आप क्या बोल सकते हो? या तो आप इसको प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलो या तो आप इसको एचएनआरएनए बोलो। क्या बोलोगे? प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलोगे या एचएनआरएनए बोलोगे। जब ये एचएनआरएनए का प्रोसेसिंग हो जाएगा, मतलब बीच बीच के इंट्रॉन मॉलिक्यूल्स निकल जाएंगे। देखो ये इंट्रॉन मॉलिक्यूल्स है, बीच बीच के इंट्रॉन मॉलिक्यूल्स जब निकल जाएंगे और आपको जब विदाउट इंट्रॉन कोई एमआरएनए देखने को मिलेगा तो इसको हम बोलेंगे प्रोसेस्ड एचएनआरएनए, और फिर इसका नाम आप बोल सकते हो एमआरएनए, क्योंकि अब इसके पास प्योर कोडॉन्स है। और ये कोडॉन्स कौन रीड करेगा? आरआरएनए। कौन रीड करेगा इसको? आरआरएनए। और आरआरएनए किसको मैसेज देगा? टीआरएनए को। और टीआरएनए क्या लेकर आएगा? न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस लेकर आएगा, या न्यूक्लिक एसिड सीक्वेंसेस, न्यूक्लियोटाइड नहीं, न्यूक्लिक एसिड, क्योंकि प्रोटीन किससे बनती है? न्यूक्लियो, न्यूक्लिक एसिड के चेन से। तो ये टीआरएनए क्या इकट्ठा लेके आएगा? न्यूक्लिक एसिड्स बोला मैंने, सॉरी, अमीनो एसिड्स।
अमीनो एसिड्स लेकर आएगा ये टीआरएनए। क्या लेकर आएगा? अमीनो एसिड्स, क्योंकि प्रोटीन की चेन किससे बनती है? Protein is made up of long chain of amino acids. 20 different type के अमीनो एसिड्स आपने 11th स्टैंडर्ड में पढ़े थे, एडिनाइन, ग्वानाइन, सॉरी ये तो नाइट्रोजन बेस है, एडिनोसिन, ल्यूसिन, ऐसे आपने बहुत सारे फिनाइल एलेनिन, एलेनिन, वैलिन, ऐसे आपने बहुत सारे अमीनो एसिड्स के नाम पढ़े थे। अगर नहीं भी पढ़े तो कोई बात नहीं, एग्जाम में नहीं आता है। सिर्फ इतना याद रखो, प्रोटीन किससे बनता है? अमीनो एसिड की चेन से। प्रोटीन किससे बनता है? अमीनो एसिड की चेन से। तो अब आपने इतना झंझट करके जो एच एन आर एन ए के बीच से इंट्रॉन्स निकाल दिया, अब आपके पास pure H N R N A है। तो अब उसको एच एन आर एन ए नहीं बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे एम आर एन ए। उसको अब हम क्या बोलेंगे? एम आर एन ए, ठीक है। And for translation mRNA is transported out of the nucleus through the nuclear pore. एक बार आपको आपका मैच्योर एमआरएनए मिल गया, देखो ये आपका मैच्योर एमआरएनए, तो एक बार जैसे आपको आपका मैच्योर एमआरएनए मिल जाता है, आप क्या करते हो, इसको न्यूक्लियस के बाहर निकाल देते हो। इसको क्या कर देते हो, ऐसा आपका सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस था, न्यूक्लियस के अंदर आपका transcription प्रोसेस हुआ, मतलब ये dna है, dna से एचएनआरएनए बना, एचएनआरएनए में से आपने इंट्रॉन्स कट किया और एमआरएनए बनाया। क्या बनाया? एमआरएनए बनाया। अब ये एमआरएनए क्या करेगा, आपके न्यूक्लियस में जो होल्स प्रेजेंट होते हैं उन होल्स की मदद से ये एमआरएनए बाहर आ जाएगा, क्योंकि अमीनो एसिड कहाँ पर प्रेजेंट है, अमीनो एसिड साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है, ठीक है। तो अगर प्रोटीन बनाना है तो साइटोप्लाज्म में आना पड़ेगा एमआरएनए को, तो एमआरएनए इन न्यूक्लियर पोर्स की मदद से न्यूक्लियस के बाहर आ जाता है। और न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर तो हमने देखा ही है कि न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर के बाजू बाजू में क्या होते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं। तो जैसे ही इधर से ये एमआरएनए बाहर आता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर राइबोसोम्स होते हैं, तो ये एमआरएनए राइबोसोम्स के साथ चिपक जाता है, क्योंकि राइबोसोम्स के पास कौन से स्पेशल टाइप का आरएनए है, राइबोसोम्स के पास आरआरएनए है। क्या है राइबोसोम्स के पास? आरआरएनए। तो ये एमआरएनए जैसे ही राइबोसोम्स के पास आता है, राइबोसोम्स इसको रीड करना स्टार्ट कर देता है, तो राइबोसोम को पता चल जाता है कि कौन सा अमीनो एसिड चाहिए। तो राइबोसोम वो अमीनो एसिड का मैसेज किसको दे देता है, टीआरएनए को, और टीआरएनए वो अमीनो एसिड उठा के लाता है और एमआरएनए के ऊपर रख देता है, जिससे आपको बहुत लंबी प्रोटीन की चेन मिल जाती है। तो ये था आपका पूरा का पूरा transcription वाला पार्ट। आई होप आपको ये वीडियो देखने में मजा आया होगा, अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक बटन पर क्लिक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर कर देना, और अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। 10,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने में हमारी हेल्प करो। और जैसे कि आप जानते हैं, 8 तारीख से, 8 फरवरी से हम आपके लिए लाइव सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, फ्री क्रैश कोर्स, जिसमें हम आपका सिलेबस जो है उसका रिवीजन करवाएंगे। तो अब तक अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन पर जाओ, डिस्क्रिप्शन में सारी की सारी टेलीग्राम की लिंक दी हुई है, तो टेलीग्राम की लिंक पर क्लिक करो, आप ऑटोमेटिकली ग्रुप में ज्वाइन हो जाओगे।
सेवेंथ फरवरी को, आज छः तारीख है, सेवेंथ फरवरी को हम लाइव आकर आपको हम टाइमिंग वगैरह टेलीग्राम ग्रुप पे बताएंगे कि लाइव आकर कि हम क्रैश कोर्स कितने बजे से स्टार्ट करेंगे, क्रैश कोर्स का लेक्चर्स कैसा होगा, क्रैश कोर्स में क्या पढ़ाया जाएगा, ये सारी इंफॉर्मेशन सेवेंथ फरवरी को टेलीग्राम ग्रुप पर भी डालेंगे और लाइव आकर भी बताएंगे, ठीक है। तो बने रहो GYAN LAB चैनल के साथ, साथ में पढ़ते हैं, मजा भी आएगा और आपका सिलेबस भी कवर हो जाएगा। Stay tuned, thank you, see you soon and take care, bye bye.